नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आपके साथ मैं हूं आपका AstroFriend Santosh Santoshi. चर्चा करेंगे आज 15 फरवरी का, और आज आप हमसे इंदौर में मिल सकते हैं। आज हम इंदौर में हैं, कल भी इंदौर में रहेंगे। इंदौर में अगर मिलने के लिए इच्छुक हैं तो आपके पास एक बड़ा मौका है, आप जब हमसे मुलाकात कर सकते हैं। इंदौर के आसपास के लोगों से आग्रह है कि अगर आप मिलने के लिए इच्छुक हैं तो दिए गए नंबर पर कॉल कर लीजिए। और हाँ, होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान, इस दिव्य अनुष्ठान का हिस्सा बन सकते हैं आप, इस दिव्य अनुष्ठान में भाग ले सकते हैं आप। इन सब के लिए भी आपको कॉल या व्हाट्सएप करना होगा। क्या है ये, कैसे करेगा लाभ, इन सब की जानकारी कार्यालय के ही number nine three five four six one nine two five zero पर व्हाट्सएप करके आप प्राप्त कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आगे और अब जानकारी करते हैं आज के दिव्य कार्यक्रम। शुरुआत करते हैं ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
फाल्गुन माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि सात बजकर उनतालीस मिनट सुबह तक, इसके बाद दशमी तिथि। आज दोनों तिथियां एक साथ हैं, नवमी और दशमी। चंद्रमा वृश्चिक राशि में, नक्षत्र रहेगा ज्येष्ठा और योग रहेगा व्याघात। तदनुसार दिनांक 15 फरवरी दिन बुधवार। बुधवार को राहु काल का समय होता है दोपहर 12 से 1:30 और गुलिक काल सुबह 10:30 से 12। राहु काल में नए और शुभ काम नहीं करने चाहिए, लेकिन गुलिक काल में आप कर सकते हैं। मेष से लेकर मीन तक अब आइए जानते हैं आज की दिव्य भविष्यवाणी। मेष राशि, हर स्थिति आपके अनुसार है, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, शुभ कार्य संपन्न होंगे, पढ़ाई खूब अच्छी है, व्यापार में आई बाधाएं दूर हो रही हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों को थोड़ा सा उठापटक का सामना करना पड़ेगा, सोच समझ कर निर्णय लीजिएगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में कुछ बड़ी उपलब्धियां होंगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का खूब साथ रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में कई प्रकार की मुश्किलें आ सकती हैं, लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सा सजग रहिएगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या बनी हुई है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? आज मेष राशि वालों को माँ दुर्गा को प्रणाम करके एक घी का दीपक उनके सामने जलाना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत चौंसठ। वृषभ राशि, दिनांक 15 फरवरी।
शिक्षा के प्रति थोड़े से उदासीन रहेंगे, पढ़ाई में कमी आएगी, लेकिन व्यापार आपका उन्नति दे रहा है, बिजनेस में कोई समस्या नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़े फैसले देगा, आप कुछ अच्छा कर सकते हैं। सरकारी क्षेत्र में उठापटक है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए मुश्किल देगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी का साथ बना हुआ है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में मामला हाथ से बाहर जाएगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो दांतों की तकलीफ और माइग्रेन की समस्या बनी रहेगी। क्या उपाय करना चाहिए आज वृषभ राशि वालों को? ओम हंग हनुमते नमः। ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिएगा, आज का दिन शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत मिथुन राशि। पढ़ाई में पूर्णता है, शिक्षा में किसी तरह का दोष नहीं, व्यापार दिव्य है, बिजनेस में बाधाओं से मुक्ति है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज अच्छा कुछ कर रहा है, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं है। सरकारी क्षेत्र अनुभव अच्छा देगा, गवर्नमेंट सेक्टर में लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए दिव्य रहेगा, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। आज मिथुन राशि वालों को लव लाइफ में किसी का हस्तक्षेप महसूस होगा, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मिथुन है? आटा और चीनी सीधी हथेली पर लेकर किसी पौधे के नीचे रखना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत पचपन। कर्क राशि, दिनांक पंद्रह फरवरी। पढ़ाई में गजब की पूर्णता है, शिक्षा में कोई दोष नहीं, व्यापार अच्छा चल रहा है, अवसर बड़े दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए उत्तम फल देगा, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं है। सरकारी क्षेत्र को लेकर के थोड़ा सा सजग रहने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, बड़ों का साथ रहेगा तो विवाद आते आते सुलझ जाएगा। लव लाइफ कुछ अच्छा करने की चाहत को पूरी करेगा। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? सात बार यहाँ जल लगा दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए स्लेटी, भाग्य प्रतिशत पचास। सिंह राशि, दिनांक पंद्रह फरवरी। पढ़ाई में कुछ बड़ा करेंगे, शिक्षा में लाभ हो रहा है, व्यापार में स्थिति आपके सुधार आ रही है, बिजनेस में किसी तरह की रुकावट नहीं। प्राइवेट सेक्टर में मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। सरकारी क्षेत्र की स्थिति आपके हाथ से बाहर जा सकती है, सोच समझकर निर्णय लीजिए। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का साथ है, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ में तनाव होगा, दिक्कतें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि सिंह है? सिंह राशि वालों को आज प्रयोग के तौर पर ओम गं गणपतये नमः ग्यारह बार भगवान गणेश का ध्यान कर लीजिए, मतलब मंत्र ग्यारह बार बोलिए। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरसठ। कन्या राशि, शिक्षा में पूर्णता है, पढ़ाई की स्थिति बहुत अच्छी है, व्यापार में कुछ बड़ा हो रहा है। प्राइवेट सेक्टर में उलझन बढ़ सकती है, प्राइवेट सेक्टर सेक्टर वाले थोड़ा सा समझदारी से काम लें। सरकारी क्षेत्र में सुधार हो रहा है, दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पत्नी का हर कदम पर साथ रहेगा। लव लाइफ में मुश्किलें आ रही हैं, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग के तौर पर ओम दुम दुर्गायै नमः, माँ दुर्गा की तरफ ध्यान ले जाएं। शुभ रंग आपके लिए काला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। तुला राशि, पढ़ाई में पूर्णता है, शिक्षा की स्थिति बहुत अच्छी है। व्यापार को लेकर सजग रहिए, बिजनेस में उलझन बढ़ सकती है। आज रिस्क नहीं लेना है, पार्टनरशिप पर ध्यान देना है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा फल दे रहा है, प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। सरकारी क्षेत्र सुधार की तरफ है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा है, पत्नी का खूब साथ रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ कुछ मुश्किल पैदा करेगा। स्वास्थ्य के मामले में आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? आज का दिन बेहतर करने के लिए उपाय है, एक छोटा सा लौंग सर से तीन बार वालिए, कहीं डाल दीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृश्चिक राशि, माहौल आपके पक्ष में है, शिक्षा में पूर्णता आ रही है, व्यापार की स्थिति सुधर रही है, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है। सरकारी क्षेत्र को सुधारने में प्रयास तेज करिएगा। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी का साथ है, सपोर्ट भी मिलेगा एक दूसरे का। लव लाइफ में कुछ उलझनें बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और आंखों की तकलीफ हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? आज का दिन भगवान शिव की तरफ आपको मैं ले चलूँगा। वृश्चिक राशि वालों को शिवालय में जाकर कच्चा दूध अर्पित कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत पचपन। धनुराशि, पढ़ाई हो जाएगी, शिक्षा में कोई दोष नहीं है। व्यापार अच्छा है, बड़ा फैसला होगा, बिजनेस में आई बाधाएं दूर होंगी। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत सकारात्मक परिणाम देगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की समस्या नहीं है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में कई प्रकार से सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है, पत्नी का खूब साथ मिलेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ की स्थिति में मानसिक तनाव बढ़ रहा है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? किसी ज़रूरतमंद को अपने हाथों से खाने के लिए देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत पचास। मकर राशि, परिस्थितियों में थोड़ा सा उलझन पैदा हो रही है जिसको आप मैनेज कर सकते हैं। व्यापार अच्छा है। शिक्षा की स्थिति विदेश जाकर के अगर प्रयास था तो उसमें सफलता है। मानसिक शांति मिल रही, पढ़ाई में सुधार है। आज का दिन व्यापारिक दृष्टिकोण से साझेदारी में विघटन आ सकता है। प्राइवेट सेक्टर बड़े परिणाम देगा। आज काम में मन लगेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति में सुधार होगा। दाम्पत्य जीवन ग्रेट स्थिति में जा रहा है। दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल है। लव लाइफ में तनाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन की दिक्कत है, लीवर की प्रॉब्लम है, आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? अपने कंठ पे थोड़ा सा काजल लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत तिरपन। कुंभ राशि, दिन बहुत अनुकूल रहेगा। पढ़ाई में सुधार होगा। व्यापार बहुत अनुकूल है। साझेदारी टिकेगी, रिस्क ले सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर तनाव के साथ है। प्राइवेट सेक्टर में कार्य क्षेत्र में उठापटक होगा। सरकारी क्षेत्र में बहुत शुभता है। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए हर तरह से शुभता दे रहा है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी का साथ रहेगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। लव लाइफ बहुत बेहतर परिणाम में है, किसी तरह की समस्या नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना है? उल्टी हथेली पर थोड़ा सा कपूर रखिए और लौंग रखिए, किसी पौधे के नीचे रख दीजिए, शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज आसमानी, भाग्य प्रतिशत साठ। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई में पूर्णता हो रही है, शिक्षा में कोई दोष नहीं, व्यापार अनुकूल है, अवसर मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अच्छा फल देगा, प्राइवेट सेक्टर में शुभता है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल होगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी का साथ रहेगा। ससुराल से रिश्ते को मधुर करने का प्रयास करें। लव लाइफ में मुश्किलें आएंगी, यहाँ पर बढ़ सकती स्थिति। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को आज हरी सब्जी का विशेष रूप से दान करिए, आपके लिए परम कल्याणप्रद और शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। तो राशियों का हाल हो ही गया, मीन राशि तक का आज आपने जान लिया है। आपको जानकारी दे दें कि आप आज और कल दो दिन इंदौर मिल सकते हैं। इसके बाद मुलाकात पुणे में हो रही है। पुणे में मिलना चाहते हैं तो आपके पास अवसर बड़ा है, इस अवसर का आप दिव्य लाभ जरूर लीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं, चर्चा कर लेते हैं अब आज के खास सक्सेस की का। सामान्य जल उल्टी हथेली पर लें, दाहिने हाथ के अंगूठे से स्पर्श करके तीन बार कंठ से स्पर्श कर लें, जल को पृथ्वी पर डाल दें। ये आज का दिव्य प्रयोग है, इसको आप करें, घर बैठे बैठे कर लें और ये आपके दिन को सफल करने का कोई कसर नहीं छोड़ेगा। कर लीजिएगा। चर्चा करते हैं आज के विशेष भाग्याक्षर का। मेष, झ अक्षर, वृषभ, भ, मिथुन, थ अक्षर, कर्क, च, सिंह, ध अक्षर, कन्या, भ, तुला, छोटा अ अक्षर, वृश्चिक, व, धनु, म अक्षर, मकर, क, कुंभ, ग अक्षर, मीन, ल। शुभ भाग्याक्षर सादे चौकोर कागज पर लिखना भर है, लाल रंग के इंक वाली कलम से और अपने पास रखना है। काम पूरा। आइए चर्चा करते हैं अब आज के दिव्य विशेष में भी विशेष। क्या जो आज पैदा हुए हैं आयुष्मान भव में, बहुत सारी शुभकामनाएं। अगर आज दिनांक 15 फरवरी को आपका जन्मदिन है तो आपके लिए प्रयोग है, किसी ज़रूरतमंद को भोजन कराइए पेट भर, वस्त्र का दान करिए और कुछ खाने के लिए दे दीजिए। बस इतना सा करिए। शुभकामनाएं आपके लिए। खुश रहें, प्रसन्न रहें। दिनांक चौदह, माफ़ कीजिएगा, दिनांक पंद्रह फरवरी को अगर आपकी मैरिज एनिवर्सरी है, दो लोगों को भोजन कराइए और तीन बच्चों की शिक्षा में मदद करिए। आज के इस खास अंक में बस इतना ही। अपना ख्याल रखें, मुस्कुराते हंसते खिलखिलाते रहें, आगे आगे चलते रहें, आगे आगे बढ़ते रहें। आपके लिए यही सबसे उपयुक्त रहेगा। और हाँ, होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान में देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे सिम्टम्स हैं जिसके विषय में आपको जानकारी नहीं है। ऐसी स्थिति में आपको होलाष्टक महातंत्र अनुष्ठान में भाग जरूर लेना चाहिए। 26 फरवरी से शुरू होकर 7 मार्च तक ये तंत्र का अनुष्ठान चलेगा, जिसमें आपकी समस्याओं के निवारण के लिए जाप और हवन होगा। दोनों वैदिक तंत्रोक्त है। इस पर विस्तृत जानकारी हमारे कार्यालय के नंबर आचार्य शिवम जी से जानकारी ले लीजिए, nine three five four six one nine two five zero पर व्हाट्सएप करके। आज के लिए इतना ही, हमें अनुमति दीजिए, अपना ख्याल रखें। नमस्कार, श्री राधे।